बकसर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने हत्या और डकेती समेट कई आपराधिक मामलों में शामिल पहले का हाड़कोर नकसली संतोष पासवान को उसके दो साथियों के साथ ग्रफतार कर लिया उसकी ग्रफतारी उसके गाउं मेहदेह के पास से ही की गई है बताते चलें कि संतोष पासवान पूर्वु में मेहदेह बैंक लूटकांड और हत्या जैसी कई संगीन आपराधि गटनाओं को अंजाम दे चुका है जिसे बोकसा से मेहदेह के बीच पुलिस ने इसे दोड़ा कर पकड़ लिया वहीं सदर SDPO गोरख राम ने कहा कि बकसर S.P के निर्देश पर मुफसिल थाना प्रभारी और D.I.U की टीम गठित की गई थी सूचना के अनुसार चुनाव के दोरान अपने समर्तक प्रत्याशियों के लिए किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के संतोस पस्वान साकी महदा के राने वाले हैं जो हत्या लूट डकाईती महदा बैक डकाईती साहिव सहिंतन ने कांडों में फियार थे उसके गिरखतारी के लिए पुलिस अदिक्षक बकसर के निर्देश में मेरे नितित्यों में थानाध्यक्ष मुपसिर और डियावी के टीन गठित किया गया था और टीन दो आला लगतार छपमारी किया जा रहा था इसी करह में कल बीस दस को सुचना मिली जिस अदार पर महदा और बोक्षा पथपर संतोस पस्वान और उसके दोस्त नाम है विसा किनारा के रहने वाले हैं अच्छा कुमार पसवान जो दादरा भगवान पुर्क के रहने वाले इसको प्रेक्षार किया गया था जिनके पास से जो देशी पिस्तोर कि 315 का छे गोली चार मोबाईल और पांच किलो गांजा और एक मोटर साइकल बरामत किया गया है इसके दो साथी में से एक विशाल पासवान जो बिसी कला जिला रोतास का है वहीं दूसरा अक्षा पासवान जिला कैमूर का नेवासी है जिनके पास से दो कटा तथा 6 जिन्दा कार्तूस और 4 मोबाईल के साथ 5 किलो गांजा के साथ साथ एक मोटर साइकल भी बरामत हुआ है पंजाब केसरी टीवी के लिए बकसर से संजय की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद